Hello friends, welcome back to my YouTube channel Vaishnavi free education classes. Friends, जैसा आप लोग देख रहे हैं कि आज हम, आज क्या मतलब ये जो आपकी सीरीज़ चल रही है बेहद इम्पॉर्टेंट है और इस सीरीज़ में हम आपका कंप्लीट कोर्स करवा रहे हैं एकदम फैक्ट के साथ। और यहाँ से जो फैक्ट आपको पढ़ाए जा रहे हैं, यहाँ से देखिएगा आपके एग्ज़ाम में हंड्रेड परसेंट क्वेश्चन मिलना तय है। ठीक है, चलिए आज हम जो स्टार्ट कर रहे हैं वो न्यू चैप्टर स्टार्ट कर रहे हैं और आज का जो चैप्टर का नाम है वो है आपका पहाड़ी चित्रकला। ठीक है, चलिए थोड़ा सा गले में प्रॉब्लम है इस वजह से, हाँ चलिए ठीक है, सही है। हम्म, थोड़ा सा गले में प्रॉब्लम है इसलिए थोड़ा सा मतलब बोलने में आराम आराम से बोलेंगे ताकि हमें खांसी नहीं आ पाए जल्दी। ठीक है, आराम से पढ़ेंगे आज। ठीक है, चलिए आगे चलते हैं। तो हमें पहाड़ी कला स्टार्ट करनी है। ठीक है, तो सबसे पहले पूछा जाता है कि जो आपकी पहाड़ी चित्रकला है मुख्यतः इसका क्षेत्र क्या है। इसका जो क्षेत्र है ना वो हमें दो क्षेत्र मिलते हैं मेनली, आपका एक पंजाब मिलता है, दूसरा आपका हिमाचल प्रदेश मिलता है। ठीक है, तो यहाँ की जो पहाड़ियाँ हैं यहाँ पर हमें पहाड़ी शैली का मिलता है। ठीक है, पहाड़ी चित्रकला मिलती है। पूछा जाएगा जो पहाड़ी शैली है इसकी खोज किसने की थी, तो याद रखना है मैटकॉफ ने की थी। ठीक है, और मैटकॉफ के बाद पूछा जाता है कि किस विद्वान ने पहाड़ी चित्रकला की विस्तृत जानकारी दी, तो याद रखना है इनके बाद आते हैं कौन, आनंद कुमार स्वामी आते हैं। ठीक है, और कब आते हैं, तो ये 1910 में आते हैं जिन्होंने की थी। ठीक है, आगे पूछा जा सकता है कि पहाड़ी चित्रों को जो सबसे पहले डॉक्टर आनंद कुमार स्वामी ने प्रदर्शित किया था वो कहाँ प्रदर्शित किया था, तो ये इलाहाबाद में प्रदर्शित किया था। ठीक है, याद रखना है। और डॉक्टर आनंद कुमार स्वामी ने 1916, समझते जाइएगा टाइम पीरियड बिल्कुल सीक्वेंस में चल रहे हैं। ठीक है, तो 1916 ईस्वी के अपने ग्रंथ राजपूत पेंटिंग, क्या है, राजपूत पेंटिंग में पहाड़ी चित्रों को कितने भागों में बांटा था, तो ये याद रखना है कितने भागों में, दो भागों में बांटा। पहला है आपका कांगड़ा शैली, दूसरा है आपका डोंगरा शैली। ठीक है, याद रखना है। ठीक है, और कांगड़ा शैली को क्या नाम दिया गया, सुकुमार कलम, और डोंगरा शैली को नाम दिया गया जम्मू कलम। ठीक है, इस तरह से पूछा जाता है कि डॉक्टर आनंद कुमार स्वामी ने 1916 के अपने जो ग्रंथ है इनका राजपूत पेंटिंग, इसमें पहाड़ी चित्रों को कितने भागों में बांटा है, तो दो भागों में, कांगड़ा शैली जिसे हम सुकुमार कलम बोलते हैं, दूसरा है डोंगरा शैली जिसे हम जम्मू कलम बोलते हैं क्योंकि जम्मू में है। ठीक है, यहाँ तक समझ में आ गया। अब एक चीज़ याद रखिएगा, जब हम देखो ये पहाड़ी जो चित्रकला पढ़ रहे हैं ये एक तरह से स्थानीय टाइप की, जैसे पंजाब हो गया, ये आपका हिमाचल हो गया, है ना, तो इसको हम लोक कला भी बोल देते हैं। ठीक है, और पहाड़ी पेंटिंग का जो समय बात की जाए कि कब विकसित होती है, इसका टाइम पीरियड क्या है, तो याद रखना है ये 18वीं से 19वीं शताब्दी के बीच में आता है, ठीक है। तो ये चीज़ दिमाग में हो गई होगी। आगे चलते हैं। पूछा जाएगा पहाड़ी शैली का समय कब से कब तक माना जाता है, तो देखिए एक चीज़ याद रखिएगा, 18 से 19 दे दे या फिर 17 से 19 दे दे, तो ये थोड़ा सा मतलब लगभग में पूछा जा सकता है, ठीक है। पूछा जाएगा पहाड़ी शैली की आरंभिक शैली कौन सी थी, तो ये आपकी कौन सी थी, बसोहली थी, ठीक है। किसी भी तरीके से क्वेश्चन पूछ ले, आपको तैयार रहना है। पूछा जाता है अंडाकार रूप में जो व्यक्ति चित्रण बना है वो कौन सी शैली में, तो यही आपकी पहाड़ी शैली में है। और नारी अंकन का जो सुंदर चित्रण हुआ है वो कौन सी शैली में, यही आपका पहाड़ी शैली में है। प्रकृति चित्रण को किस शैली में चित्रों का मतलब कि पहाड़ी चित्र, सॉरी, प्रकृति चित्रण को किस शैली के चित्रों में महत्व मिला है, तो भी आपका पहाड़ी हो जाएगा, ठीक है। और देखिए एक क्वेश्चन खूब पूछा जाता है कि पहाड़ी चित्रों में कौन से रंगों का यूज हुआ है, तो इसमें गहरे रंगों का यूज हुआ है, ठीक है। और सबसे अधिक कृष्ण लीला के चित्र कौन सी शैली में मिलते हैं, तो यही अपनी पहाड़ी शैली में मिलते हैं, ठीक है। और पूछा जाता है कि उन्नीस सौ बावन में डब्ल्यू जी आर्चर थे। आगे चलते हैं, कब कब की बात बताई हमने, उन्नीस सौ बावन में डब्ल्यू जी आर्चर थे। इनकी मतलब कि डब्ल्यू जी आर्चर की पहाड़ी शैली पर लिखी दो पुस्तकें हैं जो पूछी जाती हैं। डब्ल्यू जी आर्चर की पुस्तकें हैं, ये खूब पूछी जाती हैं, इनको समझ लीजिए। पहली है Indian painting in the Punjab hills, कौन सी है, Indian painting in Punjab hills, ठीक है। और इनकी दूसरी पेंटिंग मतलब कि दूसरी पुस्तक का नाम है कांगड़ा पेंटिंग। तो ये आपको याद रखनी है, ये दोनों जो पुस्तकें हैं ये किसकी है, डब्ल्यू जी आर्चर की है, जो कि पहाड़ी शैली पर लिखी गई हैं, ठीक है। और कब लिखी गई हैं, उन्नीस सौ बावन में लिखी गई हैं, ठीक है। अब देखिए पहाड़ी मिनिएचर पेंटिंग, इसके लेखक कौन है, पूछा जाता है, पूछा जाएगा कि पहाड़ी मिनिएचर पेंटिंग के लेखक कौन है, तो ये आपके कार्ल खंडाला वाला है, ठीक है। ऐसे ही पूछा जाएगा कि ब्रजेंद्र नाथ गोस्वामी का जो संबंध मिलता है वो कौन से मतलब कौन सी शैली से मिलता है, तो ये याद रखना है आपको, ये पहाड़ी शैली से ब्रजेंद्र नाथ गोस्वामी, जिसे हम बोलते हैं बी एन गोस्वामी, इनका संबंध मिलता है, ठीक है। देखिए जितने फैक्ट बता रहे हैं ना सारे के सारे इंपॉर्टेंट हैं, और थोड़ा सा गले में प्रॉब्लम है इसलिए हम आज थोड़ा सा स्लो किए हुए हैं, ठीक है। और पूछा जाता है आगे, आगे पूछ लिया जाएगा जो ये बी एन गोस्वामी हैं ये कौन हैं, तो ये एक तरह के कला इतिहासकार हैं और समीक्षक भी हैं, ठीक है। पूछा जाता है कि हिमालयन art के लेखक कौन हैं, तो याद रखना है ये जेसी फ्रेंच हैं, ठीक है। और पहाड़ी चित्रों की संख्या पूछ ले कितनी है, तो ये लगभग आपकी पचास हजार है, ठीक है। और ये किसके अनुसार है, राधा कमल मुखर्जी के अनुसार। पूछा जा सकता है राधा कमल मुखर्जी कौन थे, तो ये मतलब ये एक अध्यक्ष थे और कहाँ पर अध्यक्ष थे? राज, राज्य ललित कला अकादमी उत्तर प्रदेश में अध्यक्ष थे। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। आगे बढ़ेंगे तो पूछा जाएगा कि पहाड़ी कला में शासकों के दैनिक जीवन से संबंधित चित्र कहाँ पर अधिक बने हैं, तो ये बलवंत सिंह के दैनिक जीवन से संबंधित चित्र जम्मू शैली में और संसार चंद के दैनिक जीवन से संबंधित चित्र तीरा सुजानपुर में कांगड़ा शैली में अधिक बने हैं, याद रखना है। ठीक है, मतलब अगर बलवंत सिंह का पूछता है तो जम्मू शैली, अगर संसार चंद का पूछता है, एक सेकेंड, चलिए चलिए वो कैंसिल हो गया था। ठीक है, देखिए हमने आपसे बोला कि अगर बलवंत सिंह का पूछता है तो आपका क्या हो जाएगा, जम्मू शैली हो जाएगा, लेकिन अगर संसार चंद का पूछता है तो क्या हो जाएगा, तीरा सुजानपुर हो जाएगा। ठीक है, समझ में आ गया होगा दोनों चीज़ें। चलिए आगे बढ़ते हैं अब नेक्स्ट क्वेश्चन पर। तो पूछा जाएगा कि भारतीय चित्रकला में ऋतु संबंधी चित्रों को क्या कहते हैं, तो इसको हम बारहमासा कहते हैं। ठीक है, और पहाड़ी शैली कैसी थी, एक लघु चित्रकला शैली थी। और पहाड़ी लघु चित्रों का सबसे बड़ा संग्रह कहाँ मिला है, तो government museum and art gallery Chandigarh में मिला है। ठीक है, अब यहाँ से स्टार्ट करते हैं हम अपनी बसोहली शैली को। कौन सी बसोहली शैली को स्टार्ट करते हैं, फटाफट से देख लेते हैं। तो देखिए समस्त पहाड़ी शैली में सबसे जो प्राचीन शैली है ना वो आपकी कौन सी है, सबसे प्राचीन कौन है, बसोहली शैली है। और बसोहली शैली का उद्भव कहाँ से होता है, लोक कला से होता है। ठीक है, और लोक कला पर कौन सी शैली आधारित है, बसोहली आधारित है। उल्टा करके पूछ ली तब भी। ठीक है, अब देखिए बसोहली शैली की खोज की बात की जाए तो उन्नीस सौ उनतीस में अजीत घोष ने किया था। किसने? अजीत घोष ने इसकी खोज की थी। ठीक है, और बसोहली शैली के सौंदर्य को जो सबसे पहले पहचाना है वो अजीत घोष ने ही पहचाना है। ठीक है, तो कुछ भी पूछ ले याद रखना है। ठीक है, और बसोली राज्य की स्थापना, राज्य की स्थापना अलग है, खोज अलग है। ठीक है, स्थापना किसने की थी, तो ये सात सौ पैंसठ ईस्वी में राजा भोगपाल ने। किसने? राजा भोगपाल ने की थी। और आधुनिक बसोली नगर की जो नींव रखी है वो सोलह सौ पैंतीस में। तीनों में अंतर है, अच्छे से समझिएगा। अगर आधुनिक बसोली नगर की नींव पूछता है तो सोलह सौ पैंतीस में किसने? भूपत पाल ने की थी। किसने? भूपत पाल ने। ठीक है, और बसोली क्षेत्र जो है वो किस राज्य के अंतर्गत आता है, तो ये आपके जम्मू कश्मीर राज्य का जो कठुआ जिला है ना वहाँ पर आता है। कहाँ का? जम्मू कश्मीर राज्य का जो कठुआ जिला है उसके अंतर्गत आता है, दिमाग में रखना है। ठीक है, अब आगे चलते हैं तो आगे देखिए बसोली शैली की नींव जो है ना वो किसके शासनकाल में रखी थी, ये भी पूछा जाता है। तो ये याद रखना है, राजा जो थे कृष्णपाल, राजा कृष्णपाल के टाइम पे रखी गई थी, ठीक है। और पूछा जाता है जो रसमंजरी है इसके चित्र पहाड़ी कला में कहाँ अंकित किए गए हैं, तो यही बसोहली शैली में, ठीक है। और भानुदत्त की किस रचना का चित्रण देवीदास ने किया है, तो यही आपकी रसमंजरी है, ठीक है। और पूछा जाएगा कि देखो ऐसे भी पूछा जा सकता है कि जो बसोली शैली है ना वो किस कला के अंतर्गत आती है, तो ये पहाड़ी कला के अंतर्गत आती है, ठीक है, ये याद रखना है, पहाड़ी ही चल रहा है पूरा। और बसोली शैली के जो महान संरक्षक थे, ये संरक्षक हैं, तो कौन थे? कृपाल पाल थे। कौन थे? राजा कृपाल पाल थे, दिमाग में रखना है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, आगे पूछा जाएगा कि बसोली शैली का जो स्वर्ण काल था वो किसका काल था, तो यही आपका राजा जो कृपाल पाल थे ना, इन्हीं के टाइम को बसोली शैली का स्वर्ण काल कहते हैं। टाइम पीरियड पूछ ले तो आपका हो जाएगा स्वर्ण काल का 1678 से लेकर तिरानवे, ठीक है, याद रखना है। और बसोली शैली जो बसोली शैली जो है इसके चित्रों में जो हाशिया बने हैं ना वो एकदम सिंपल बने हैं, सादा बने हैं, ठीक है। और एक चीज़ और कि माखन चोर जो चित्र है बहुत फेमस है, माखन चोर चित्र ये कौन सी शैली में बना है, तो आपके बसोहली शैली में बना है, ठीक है। और बसोहली शैली में प्रधान जो आकर्षण है, जो अट्रैक्टिव करता है, वो यहाँ के चटकीले रंग हैं जो आकर्षित करते हैं, ठीक है। और बसोहली शैली को आरंभ में कौन सी शैली के नाम से जाना जाता था, इसको हम पहले तिब्बती शैली कहते थे। क्या? तिब्बती शैली, ठीक है। और बसोली शैली में चित्रित है गीत गोविंद, पूछा जाता है इसके चित्रकार कौन है, तो गीत गोविंद के चित्रकार कौन है, याद रखना है, ये हैं आपके मानकू। क्या नाम है? मानकू नाम है गीत गोविंद, ठीक है। और बसोली शैली में सबसे अधिक सौंदर्य की मतलब पूछा जाता है कि बसोली शैली में जो सबसे अधिक सौंदर्य है वो किस विशेषता में है, तो यहाँ की जो आंखें हैं, नेत्र हैं, वहाँ पर है, ठीक है। और बसोली के चित्र किस संग्रहालय में है, तो ये आपके पंजाब संग्रहालय में है। कहाँ पर? पंजाब में है। और एक चीज़ और याद रखिएगा कि स्वर्ण कीट की कतरन, आगे ले आगे चलते हैं, पूछा जाता है आपसे कि स्वर्ण कीट की कतरन या फिर सोन किरवा बोल दे, स्वर्ण कीट की कतरन या फिर सोन किरवा बोल दे, इसका जो प्रयोग है चित्रों में मेवाड़ शैली के जो अतिरिक्त और कहाँ पाया गया है, ऐसे क्वेश्चन पूछ लिया जाता है। स्वर्ण कीट की कतरन या फिर दे दे सोन किरवा, इसका प्रयोग कौन कौन सी शैली में हुआ है, तो ये आपकी पहली हो जाती है मेवाड़ शैली और दूसरी हो जाती है बसोहली शैली, ठीक है। तो इस तरह से आपको याद रखना है। और बसोहली शैली में शीश महल बनवा कर उसे चित्रों से किसने सजवाया था, तो ये याद रखना है, ये मेदिनी राय ने, मेद, मेदिनी पाल ने, सॉरी मेदिनी पाल ने, ठीक है।
और जिस प्रकार कांगड़ा का सौंदर्य रेखाओं में है, वैसे ही बसौला, बसौली शैली का जो सौंदर्य है वो किसमें है? तो यहाँ के रंग में है, मतलब वर्ण लावण्य में है। किसमें है? वर्ण लावण्य में है, याद रखना है, ठीक है। तो यहाँ से हमारी बसोली शैली कंप्लीट हो जाती है। अब नेक्स्ट आती है आपकी गुलेर शैली। कौन सी? गुलेर शैली। अब इसको देख लेते हैं, समझ लेते हैं फटाफट से। पूछा जाएगा गुलेर शैली कैसी है, तो ये पहाड़ी है, सभी जानते हैं। गुलेर राज्य की स्थापना किसने की थी? तो ये राजा हरिश्चंद्र ने की, हरिचंद्र ने की थी। कब की थी? 1405 में की थी, ठीक है। और गुलेर शैली के लगभग कितने चित्र प्राप्त हुए हैं जो कि रामायण पर आधारित हैं? तो इसके चौदह चित्र हैं जो रामायण पर हैं। और गुलेर का प्राचीन चित्रकार कौन था? तो यही आपका नैनसुख था, ठीक है। और पहाड़ी शैली का वह प्रथम चित्रकार जिसने अपने चित्रों में छाया प्रकाश का प्रयोग किया है, तो किसने किया है? यही है जिन्होंने छाया प्रकाश का प्रयोग किया है, नैनसुख ने, ठीक है। और नैनसुख, नैनसुख के छाया प्रकाश युक्त चित्र के नाम पूछे जाते हैं, तो एक बहुत इंपॉर्टेंट है, रात में ग्रामीणों के साथ राजा बलवंत सिंह। फिर से सुन लीजिए, चित्र का नाम क्या है? रात में ग्रामीणों के साथ राजा बलवंत सिंह। कब का है ये चित्र? सात, सत्रह सौ साठ ईस्वी का है और बना है आपका कागज पर जल रंग माध्यम में, ठीक है। संग्रह की बात की जाए, कहाँ पर संग्रह है, तो ये आपका कोलकाता में इसका संग्रह है, ये चीज़ दिमाग में रखनी है, ठीक है। और नैनसुख जो है वो कौन सी शैली का प्रसिद्ध चित्रकार था, ऐसे भी पूछ सकता है, तो आपका गुलेर हो जाएगा। और शिकरे के साथ महिला बहुत इंपॉर्टेंट है, शिकरे के साथ महिला कौन सी शैली का चित्र है, ये आपकी गुलेर शैली का है, ठीक है। और पूछा जाता है कि किस पहाड़ी या आश्रयदाता को मतलब दीवार लांघ कर नायिका का अपहरण करते हुए चित्रित किया गया है, पता है किसी को किस पहाड़ी आश्रयदाता को दीवार लांघ कर नायिका का अपहरण करते हुए चित्रित किया गया है? तो ये है अपने गोवर्धन चंद, इसको दिखाया गया है, ठीक है। और पहाड़ी चित्रकला में नायिका भेद संबंधी सबसे पहले चित्र कौन सी शैली में बने हैं? यही आपकी गुलेर शैली में। समझ में आ रहा होगा, उम्मीद है। और देखिए पूछा जाता है कि गुलेर शैली का जो चरमोत्कर्ष युग था वो किसके टाइम पर था? यही अपने गोवर्धन चंद के टाइम पे, ठीक है। और 1750 ईस्वी में आगे बढ़ते हैं तो 1750 ईस्वी का चित्र है गोवर्धन चंद। क्या है? गोवर्धन चंद अपने बेटे प्रकाश चंद के साथ, क्या है? प्रकाश चंद के साथ हुक्का पीते हुए। फिर से सुनिए, चित्र का नाम है गोवर्धन चंद अपने बेटे प्रकाश चंद के साथ हुक्का पीते हुए। ये कौन सी शैली का चित्र है? तो ये भी आपकी गुलेर शैली का ही चित्र है, ठीक है। और गुलेर शैली का चित्र है भरत राम की चरण पादुका की पूजा करते हुए, बहुत इंपॉर्टेंट है। पूछा जाता है कि भरत राम की चरण पादुका का पूजा करते हुए जो चित्र है ये कौन सी शैली का है? तो अपनी गुलेर शैली का है। अगर पूछ ले कब बनता है तो 1780 से 85 के बीच में।
और कागज़ पर टेम्परा माध्यम में बनता है। और अगर संग्रह की बात की जाए तो नई दिल्ली में इसका संग्रह है, ठीक है। उम्मीद बहुत अच्छे से क्लियर हो रहा है क्योंकि हर एक एक पॉइंट को बहुत अच्छे से पढ़ाया जा रहा है आपको। आगे चलते हैं, अब आगे चलते हैं तो गुलेर शैली यहाँ से कंप्लीट हो जाती है, ठीक है। अब स्टार्ट होती है आपकी कांगड़ा शैली। कौन सी? कांगड़ा शैली। चलिए देख लेते हैं कांगड़ा शैली को फटाफट से, फटाफट से करेंगे। जितने भी फैक्ट हैं मोस्ट इंपॉर्टेंट हैं और जो छोड़ेगा वो पछताएगा। देखिएगा जो क्लास को छोड़ रहा है ना, एक बार जब एग्ज़ाम हो जाए ना तब आकर ज़रूर बताइएगा कि मैम आपने जो क्लास पढ़ाई थी हमने नहीं पढ़ी थी और मैम काश पढ़ लिया होता। ये जो काश वर्ड है ना, ये हम देखना चाहते हैं लोगों के मुंह से, ठीक है। ये काश वर्ड जो है ना, ये देखिएगा आप लोग बोलेंगे, क्योंकि यहाँ जो पढ़ाया जा रहा है ना सच में एकदम सेलेक्टेड मटेरियल है और सेलेक्टेड चीज़ पढ़ाई जा रही है, वही फैक्ट दिया जा रहा है जो आपके लिए बेहद इम्पॉर्टेंट है, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं आप सीधे अपने क्वेश्चन की तरफ। तो क्या पढ़ना है हमें? कांगड़ा शैली। तो चलिए समझते हैं इसके बारे में। तो कांगड़ा शैली जो है ना, ये कांगड़ा ऐतिहासिक नगर तथा जिला था, कहाँ पर? ये आपका हिमाचल प्रदेश का है, ठीक है। और कांगड़ा जो है ना पहले किस नाम से प्रसिद्ध था? तो ये नगर कोट के नाम से प्रसिद्ध था, ठीक है। और महाराजा संसार चंद ने मतलब पूछा जाता है कि महाराजा संसार चंद ने कौन सी शैली को संरक्षण प्रदान किया है? तो इसको कांगड़ा को ही प्रदान किया है महाराजा संसार चंद ने संरक्षण, ठीक है। और पूछा जाता है विश्वविख्यात कांगड़ा चित्रकला का विकास एवं उन्नति किसके शासनकाल में होती है? तो यही आपके संसार चंद के टाइम पे। और कांगड़ा चित्रकला के महान संरक्षक कौन थे, ऐसे पूछ ले तो भी संसार चंद होगा, ठीक है। और कांगड़ा चित्रकला का दूसरा नाम क्या है? यही आपका पहाड़ी चित्रकला है, ऐसे भी दे सकता है, ठीक है। और कांगड़ा चित्रकला, सॉरी, कांगड़ा चित्रकला पर जो है वो कौन सी शैली का प्रभाव पड़ा है? तो याद रखना है इस पर मुगल शैली का प्रभाव पड़ा है, ठीक है। उम्मीद बहुत अच्छे से समझ में आ रहा है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं तो पूछा जाएगा कांगड़ा शैली के चित्रों का प्रमुख विषय चित, मतलब चित्रण का विषय क्या है? तो याद रखना है नायिका भेद चित्रण है, ठीक है। और कांगड़ा शैली के चित्रकारों का प्रिय विषय क्या था? राधा कृष्ण था, ठीक। और आगे पहाड़ी शैली की सर्वश्रेष्ठ शैली कौन सी है? यही आपकी कांगड़ा है। और पहाड़ी शैली का प्रधान केंद्र कौन सा है? कांगड़ा है। कांगड़ा शैली का प्रमुख चित्रकार कौन है? तो ऐसे कुशन लाल भी आ जाते हैं, तो ठीक है, कुशन लाल का नाम आता है। और परखू कौन सी शैली का निपुण चित्रकार है? परखू भी यहीं का है, ठीक है। और केशव दास के द्वारा लिखी गई है जो कवि प्रिया, इसमें मतलब जो प्रेम लीला दिखाई गई है वो कौन सी शैली से संबंधित है? आपकी कांगड़ा शैली से ही संबंधित है। समझ गए? आगे बढ़ते हैं। तो पहाड़ी school, Kangra school, Rajput school, इन सब का जो संबंध है तो कहाँ से है आपका? चित्रकारी से है, ये चीज़ दिमाग में रखनी है। और कांगड़ा शैली का अगर उत्कर्ष काल पूछ लिया जाए तो कब है? ये आपका 1786 से 1805 के बीच में है। समझ गए? आगे चलते हैं। तो कांगड़ा चित्रकला का विषय क्या नहीं है? देखिए एक चीज़ याद रखिएगा, उसमें चार ऑप्शन दिए होते हैं और पूछा जाता है आपसे कि कांगड़ा चित्रकला का विषय क्या नहीं है, तो उसमें से क्या होता है ना कि पंचतंत्र भी दिया होता है, ठीक है, पंचतंत्र। तो इसको आपको पहले से याद रखना है कि पंचतंत्र ही देखकर आपको कंफ्यूज करता है, तो ये याद रखना है पंचतंत्र जो है ना ये इसका विषय नहीं है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। आगे पूछा जाएगा कि चित्रकला की किस शैली को रंगों का काव्य कहते हैं, तो यही है आपकी कांगड़ा को कहते हैं, ठीक है। आगे बढ़ते हैं तो किस विदेशी कलाविद ने कांगड़ा शैली की सर्वाधिक प्रशंसा की है? जेसी फ्रेंच ने की है, ठीक है। और पहाड़ी कलाकारों में कौन सा परिवार सबसे प्रसिद्ध रहा है? पंडित सेऊ का, ठीक है। और जयदेव द्वारा रचित है गीत गोविंद, इससे मुख्यतः कौन सी शैली के चित्रकार प्रेरित थे? ये कांगड़ा हो जाएगा। और पहाड़ी, पहाड़ी कला की सर्वश्रेष्ठ चित्रावली कौन सी है? तो कांगड़ा की गीत गोविंद चित्रावली सबसे अच्छी है, ठीक है। और दरबारी जीवन के चित्र मुगल शैली के बाद कौन सी शैली में मिले हैं? यही आपकी पहाड़ी में कांगड़ा में मिले हैं, ठीक है। और रंगीन रेखा चित्रों की कला है, ये किस शैली को कहा जाता है? मतलब रंगीन रेखा चित्रों की कला कौन सी शैली को कहते हैं? कांगड़ा को ही कहते हैं। और कांगड़ा का सबसे अधिक कला प्रेमी राजा था संसार चंद, ठीक है। संसार चंद पूछ लेगा कि कितनी आयु में बैठा था गद्दी पर, तो ये दस वर्ष की आयु में बैठा था। पूछ लिया जाता है कभी कभी, लिख लीजिए दस वर्ष की आयु में बैठा था और कब बैठा था? सत्रह सौ पचहत्तर में, ठीक है। और संसार चंद किसके उपासक थे? तो ये कृष्ण भगवान के उपासक थे, ठीक है। और संसार चंद के कला प्रेम की चर्चा किस अंग्रेज यात्री ने की है? ये की है मूर क्राफ्ट ने, ठीक है। और कांगड़ा लघु चित्रों के विषय क्या क्या हैं? तो कृष्ण लीला है, नायक नायिका है, भागवत पुराण, हमीर हट, नल दमयंती, ठीक है। और कांगड़ा के अन्य विषयों के साथ साथ मुख्य विषय क्या मिलता है? यहाँ पर प्रेम मिलता है। और एक कोटेशन पूछ लिया जाता है कि चीनी चित्रकला में दृश्य चित्रण ने जो उपलब्धि प्राप्त की है वही कांगड़ा की कलम में प्रेम के अंकन में हुई है। किसने कहा है ये कोटेशन? डॉक्टर आनंद कुमार स्वामी ने कहा है। फिर से कोटेशन सुन लीजिए, चीनी चित्रकला में दृश्य चित्रण ने जो उपलब्धि प्राप्त की है वही कांगड़ा की कलम में प्रेम के अंकन में हुई है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं तो कांगड़ा शैली के प्रमुख प्रमुख जो यहाँ के कलाकार हैं उनको देख लीजिए। पहले हो गए आपके कुशन लाल, दूसरे हो गए परखू, मानकू, वसिया, फत्तू, ये सब कहाँ के हैं आपके? ये सब कांगड़ा शैली के चित्रकार हैं, ठीक है, कलाकार हैं। और संसार चंद के दरबार में अभिनंदन क्या कहकर मतलब किया जाता था? तो यहाँ पर जो अभिनंदन होता था लाहौर परापत, लाहौर परापत करके यहाँ पर अभिनंदन होता था। और संसार चंद अपने गुणों के कारण उस समय के क्या माने जाते थे? ये हातिम माने जाते थे अपने समय के, ठीक है। और कांगड़ा शैली जो विकसित हुई है, मतलब कांगड़ा शैली किसका विकसित रूप है? यही आपकी गुलेर शैली का ही विकसित रूप कांगड़ा शैली है, पीछे हमने पढ़ा ना अभी। और कांगड़ा के चित्रकारों ने नायिका भेद के चित्रों में कितने प्रकार की नायिकाओं का अंकन किया है? कांगड़ा की बात हो रही है तो क्या होगा? स्वकीया, परकीया, सामान्य। स्वकीया मतलब स्वयं की, परकीया मतलब दूसरे की, सामान्य मतलब किसी की भी, ठीक है। और कांगड़ा शैली का चित्र है नंद यशोदा और कृष्ण के साथ गोकुलवासी वृंदावन जाते हुए। ये जो है ना, ये 1785 से 90 के बीच का चित्र है, ठीक है। और कागज पर टेम्परा माध्यम में बनता है। संग्रह की बात की जाए तो राष्ट्रीय संग्रहालय नई दिल्ली में है। इसका अंकन कहाँ पर होता है? तो याद रखना है ये आपकी कांगड़ा ही शैली में होता है, ठीक है। और कांगड़ा की लोकप्रिय लघु पेंटिंग्स है, मूर्तियां हैं, मिट्टी हैं, इनके जो बर्तन हैं ये सब कहाँ सुरक्षित हैं? लघु पेंटिंग्स, मूर्तियां, मिट्टी के बर्तन, ये सब कहाँ रखे गए हैं? तो ये आपकी कांगड़ा आर्ट गैलरी में रखे गए हैं। और मशरूर मंदिर पूछ लेता है कहाँ है, मतलब कि कहाँ स्थित है, तो ये कांगड़ा में स्थित है। और मसरूर रॉक कट मंदिर को क्या कहा जाता है? इसको हम हिमालयी प्रमा, सॉरी, हिमालयी पिरामिड कहते हैं, ठीक है। तो यहाँ से आपकी जो कांगड़ा शैली थी वो भी कंप्लीट हो जाती है। आगे बढ़ते हैं, आती है नेक्स्ट गढ़वाल शैली। कौन सी नेक्स्ट आती है? गढ़वाल। चलो इसको देखते हैं। अब समझते हैं गढ़वाल शैली को। तो गढ़वाल शैली के जन्मदाता कौन थे ये पूछा जाएगा। तो ये थे आपके श्यामदास और साथ में हरदास, ये दोनों पिता पुत्र थे, ठीक है। और मोलाराम कौन सी शैली का प्रसिद्ध चित्रकार है? ये आपका गढ़वाल शैली का ही है। और पूछ ले, मेनली अगर पूछता है कि गढ़वाल जो है वर्तमान में किस राज्य में स्थित है, तो ये आपके उत्तराखंड में है, याद रखना है, ठीक है। और गढ़वाल शैली की खोज किसने की थी? श्री मुकुंदी लाल बैरिस्टर ने की थी। और कब की थी? 1908 में की थी, याद रखना है, ठीक है। और कौन सा मुगल शहजादा गढ़वाल में शरण लेने पहुंचा था? तो सुलेमान शिकोह पहुंचा था। हम्म, आगे बढ़ते हैं। आगे है जो गढ़वाल शैली है इसको किसने प्रशस्त किया? तो बैरस, बैरिस्टर मुकुंदी लाल ने, अभी ऊपर पढ़ाई दिया है।
और मोलाराम की कला की जो सबसे अधिक प्रशंसा की है वो इन्हीं ने की है, बैरिस्टर मुकुंदी लाल ने, ठीक है। और मस्तानी केजरीवाल के संग्रह में है ये, और इसको बनाया किसने है? मस्तानी जो है किसने बनाया है? इसको मोलाराम ने बनाया है, ठीक है, चित्र है ये। और आंख में चोली जो रेखांकन है किसने किया है? ये भी आपके मोलाराम ने किया है। और गढ़वाल चित्रकला का अन्यतम और अत्यंत सुंदर चित्र जो कि मतलब नाम है गोवर्धन धारण, इसके चित्रकार का नाम क्या है? ये भी आपके मोलाराम है, ठीक है। और अकबर गांव के कुएं पर ये चित्र किसने बनाया है? ये भी मोलाराम ने बनाया है। और कब बनाया है? गढ़वाल शैली में बना है और 1770 में बना है। गढ़वाल शैली में अंकित है यादवों की सभा का चित्रकार कौन है? तब भी मोलाराम होगा। और एक क्वेश्चन पूछा जाता है, <clears throat> देखिए यादवों की सभा बोलेगा तो मोलाराम है, लेकिन अगर उसने पूछ लिया यादव महिला का हरण, यादव महिला का हरण ये गढ़वाल शैली का ही है, इसके चित्रकार कौन है? तो इसके चित्रकार हैं चैतू। कौन है? चैतू है, ठीक है। पूछा जाएगा सुनहरी और आंख में चौली, इसका चित्र कौन, मतलब प्रसिद्ध चित्र किसकी रचना है? तो ये मानकू के हैं, सुनहरी और आंख में चोली, ठीक है। और शाहजहाँ के दरबार में मतलब पूछा जाएगा कि शाहजहाँ के दरबार के कौन से दो चित्रकार सुलेमान शिकोह के साथ गढ़वाल पहुंचे थे? तो ये पहुंचे थे आपके श्यामदास और उसका पुत्र था हरिदास, ये दोनों पहुंचे थे, ठीक है, शाहजहाँ। आगे बढ़ेंगे तो पूछा जाएगा कि गढ़वाल चित्रकला पुस्तक है एक, इसको किसने लिखा है? तो यही आपके मुकुंदी लाल जो हैं इन्होंने ही लिखा है। और गढ़ राजवंश का इतिहास, इसके लेखक कौन है? तो इसके लेखक हैं आपके मोलाराम। कौन है? मोलाराम है। और स्त्रियों के मस्तक पर चंद्राकार तिलक कौन सी शैली में मिलता है? यही आपकी गढ़वाल शैली में। और मोलाराम द्वारा रचित चित्रों में नारी आकृतियों के माथे पर वक्राकार चंदन का टीका कौन सी शैली में है? मतलब कि कुछ भी पूछ ले, घुमाकर लैंग्वेज दे दे, तब भी आंसर आपका गढ़वाल शैली रहेगा, ठीक है। और गढ़वाल चित्र शैली का मुख्य विषय क्या था? तो ये आपका पुराण था। <clears throat> क्या था? पुराण था, ठीक है। और मुकुंदी लाल कौन थे? पहले ही बता चुके हैं, बैरिस्टर थे, न्यायाधीश भी थे और कला समालोचक भी थे, लेखक भी थे। काफ़ी सारी इनकी उपलब्धियां देखने को मिलती हैं, ठीक है। आगे चलते हैं। वैसे ये चैप्टर जो है ना बहुत मतलब बड़ा है, लेकिन हमने बहुत शॉर्ट वे में कर दिया है, बहुत फैक्टली मतलब बहुत शॉर्ट में पढ़ा रहे हैं आपको, ठीक है। उम्मीद है बहुत अच्छे से क्लियर भी हो रहा है। आगे बढ़ते हैं तो चंबा शैली आ जाती है। कौन सी? चंबा शैली आ जाती है।
थोड़ा सा माफ़ी चाहेंगे, गले में प्रॉब्लम है, इस वजह से थोड़ा सा आराम आराम से करवाना पड़ रहा है, वरना हम जल्दी जल्दी ही करवाते थे, ठीक है। अब देखिए चंबा नगर जो है ये वर्तमान में कहाँ है? ये आपके हिमाचल प्रदेश में है। और इसकी स्थापना किसने की थी? 920 में साहिल वर्मन ने। और चंबा शैली का आरंभ कब होता है? राजा उदय सिंह के शासनकाल में होता है। और पूछा जाता है चंबा में ही एक मंदिर है, चंपावती मंदिर है, ठीक है। और 14 सितंबर 1908 ईस्वी को भूरी सिंह संग्रहालय की स्थापना होती है। कहाँ पर होती है? ये भी आपके चंबा में ही होती है, ठीक है। और चंबा कलम में दान लीला का अंकन देखने को मिलता है। और ये किसके द्वारा बनाया गया है? ये महेश के द्वारा। और चंबा की रेखाएं किस रंग से बनाई गई हैं? तो लाल और काले से बनाई गई हैं। और चंबा रंग मतलब चंबा रंग महल के चित्रकारों में किस कलाकार का नाम मिलता है? तो यहाँ हमें दुर्गा का नाम मिलता है। और चंबा किस लिए फेमस है? तो ये बहुत पूछा जाता है, रुमालों के लिए फेमस है, ठीक है। और रुमालों का काम चंबा में कब से स्टार्ट होता है, कब से कब तक? तो 1782 से लेकर 1828 के बीच में हमें यहाँ रुमालों का देखने को मिलता है, ठीक है। और चंबा के रुमालों पर कौन सी कला दिखाई गई है? तो इधर पे हमें काशीदाकारी, <clears throat> कौन सी? काशीदाकारी। चलिए आगे चलते हैं, काफ़ी देर से बोल रहे हैं तो गले में अब थोड़ा सा खराश सी उठ रही है। चलिए कोई बात नहीं, जब ठान लिया है तो फिर रुकना कैसा, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं। जब लग गई हो आग सीने में तो फिर क्या देखना है कि लंका है कि क्या, ठीक है। चलिए देखिए काशीदाकारी बता दिया हमने। पूछा जाता है रुमालों का जो प्रयोग होता था ना वो काहे के लिए होता था? तो यहाँ थाली में जैसे हम लोग मंदिर जाते हैं तो थाली में ऊपर ढकने के लिए होता है ना, वैसे ही थाली के प्रसाद को ढकने के लिए यहाँ पर रुमालों का यूज होता था। और चंबा के किस महल में चित्र बने जो आज दिल्ली के राष्ट्रीय संग्रहालय में सुरक्षित है? तो रंग महल के, ठीक है। यहाँ से हमारी चंबा खत्म हो जाती है, यहाँ से शुरू होती है आपकी कुल्लू शैली। कौन सी? कुल्लू शैली। अब देखते हैं कुल्लू शैली को। तो कुल्लू शैली को सबसे पहले प्रकाश में लाने का श्रेय किसको जाता है? तो ये जेसी फ्रेंच को जाता है, ठीक है। और कुल्लू का प्राचीनतम नाम क्या है? कुलाटा, या फिर इसको कुल्ट बोल देते हैं। और कुल्लू स्कूल का सबसे पुराना नाम क्या है? कुलंत पीठ है, ठीक है, दोनों याद रखने हैं। और कुल्लू शैली का प्रारंभ कहाँ से होता है? तो 1750 ईस्वी के लगभग माना जाता है। और कुल्लू शैली के अनेक चित्र किस संग्रहालय में सुरक्षित हैं? तो आपके पंजाब संग्रहालय पटियाला में, ठीक है। और कुल्लू शैली का आरंभिक चित्र कौन सा है? राधा कृष्ण कुंज में है, ठीक है। बहुत इंपॉर्टेंट है ये सारे फैक्ट और आपके एग्जाम में हंड्रेड परसेंट वार करेंगे। आवाज़ पे मत जाइए कि मैम की आवाज़ ख़राब है तो क्लास भी ख़राब है और जो पढ़ाया जा रहा है फैक्ट वो भी ख़राब है। यहाँ मैम का केवल गला ख़राब है, लेकिन यहाँ जो फैक्ट दिए जा रहे हैं ना वो इतने इंपॉर्टेंट है, इतने इंपॉर्टेंट है कि यही आपको सिलेक्शन दिलाने वाले हैं, ठीक है। हाँ, आगे चलते हैं। पूछा जाएगा कुल्लू कलम का उन्नायक एवं प्रेरणा स्रोत किसको माना जाता है? तो ये प्रीतम सिंह को माना जाता है, ठीक है। और कुल्लू में शीश महल की दीवार पर त्रिपुरा सुंदरी देवी का चित्र किसने बनाया था? तो ये सजनू ने बनाया था। और 1810 में हमीर हट ये चित्रावली सजनू ने किसे भेंट की थी? तो ये राजा ईश्वरी सेन थे, इनको भेंट की थी, ठीक है। और प्रीतम सिंह के पुत्र हैं विक्रम सिंह, इनके समय किस चित्रे ने मुख्य रूप से चित्रों का निर्माण किया है? तो भगवान, ठीक है, भगवान ने। और कुल्लू शैली का प्रसिद्ध चित्रकार कौन-कौन है? तो यही अपने सजनू हैं और दूसरे भगवान हैं, ठीक है। और कुल्लू के चित्रों को कितने वर्गों में विभाजित किया गया है? तो इनको तीन वर्गों में विभाजित किया गया है। पहला है कुल्लू के दरबारी संरक्षण में बने चित्र, दूसरा है कुल्लू के लोक चित्र, तीसरा है कुल्लू के भित्ति चित्र, ठीक है। और कुल्लू शैली के चित्रों में किस वृक्ष का प्रयोग अधिक हुआ है? तो उसमें बिलो, याद रखना है, हो सकता है इंग्लिश में भी लिख के दे दे तो इंग्लिश याद रखनी है, बिलो का प्रयोग सबसे ज़्यादा हुआ है, ठीक है। तो ये कुल्लू शैली थी, कंप्लीट हो जाती है। आगे चलते हैं मंडी शैली में, कौन सी है अब? मंडी शैली है, इसको देख लेते हैं फटाफट से। <clears throat> चलिए, पूछा जाएगा कुल्लू के समीप स्थित है मंडी राज्य, इसमें चित्र प्राप्त होते हैं कौन सी शताब्दी के? तो सत्रहवीं शताब्दी। और जेसी फ्रेंच ने हिमालयन art में किसका चित्र प्रकाशित किया था? तो यहीं के राजा थे मंडी के राजा सिद्धसेन का रूप चित्र, ठीक है। और मंडी शैली का सबसे प्राचीन उपलब्ध चित्र कौन सा है? तो राजा केशव सेन का रूप चित्र है। और मंडी शैली पर किस शैली का आरंभिक प्रभाव पड़ा है? तो इस पर हमें बसोहली शैली का आरंभिक है। और मंडी के राजा ईश्वरी सेन की सेवा में लगभग मतलब 1809 से 10 के बीच में कांगड़ा का कौन सा चित्रकार आता है? तो यहाँ पर सजनू आता है। कौन? सजनू। और ईश्वरी सेन को हमीर हट पर आधारित 21 चित्रों की जो चित्रमाला भेंट की थी वो सजनू ने की थी, ठीक है। और हमीर हट अगर पूछ ले इस काव्य में क्या वर्णित है, तो चित्तौड़ के राजा हैं हमीर, इसका मतलब हमीर का अलाउद्दीन खिलजी से लड़ाई जो हुई थी ना, इनके बारे में है, ठीक है। और मंडी शैली की सचित्र रामायण की एक प्रति राष्ट्रीय संग्रहालय नई दिल्ली में सुरक्षित है, जो कि किस चित्रकार के द्वारा बनाई गई है? तो ये बनाई गई है कपूर गिरी के द्वारा। किसके द्वारा? कपूर गिरी के द्वारा बनाई गई है, ठीक है। और और एक चीज़ और याद रखिएगा कि 1826 में मंडी के किस राजा ने जालपा और टारना, इंपॉर्टेंट है, जालपा तथा टारना के काली मंदिरों में भित्ति चित्रों का निर्माण करवाया, तो ये थे जालिम सिंह। कौन थे? जालिम सिंह थे, ठीक है। आगे बढ़ेंगे तो 1846 से अठारह सौ इक्यावन के बीच में मियाँ भाग सिंह, बहुत इंपॉर्टेंट है ये सारे फैक्ट, ठीक है। हाँ, पूछा जाएगा 1846 से इक्यावन के बीच में मियाँ भाग सिंह की हवेली में जो भित्ति चित्र बने हैं वो कहाँ बने हैं, तो ये मंडी में ही बने हैं, ठीक है। और राजा बलवीर सेन के समय में कौन सा चित्रकार प्रसिद्धि को प्राप्त था, तो यही मोहम्मद बख्श था, ठीक है। और दौलत और मोहम्मद बख्श कहाँ के चित्रकार थे? मंडी के थे। दमदम भवन पूछा जाता है कहाँ है, कौन सा दमदम भवन, तो ये भी आपका मंडी शैली में है। तो यहाँ से आपकी मंडी शैली भी हो जाती है कंप्लीट, छोटी छोटी सी है, पढ़ लीजिए। आगे चलते हैं, यहाँ से हमारी जो है ना मंडी शैली कंप्लीट हो जाती है। आगे चलते हैं तो अब आपकी जम्मू शैली आती है, इसको समझते हैं। तो जम्मू शैली के बारे में क्या है कि जम्मू राज्य कहाँ पर मतलब स्थित है, तो ये गुलेर से लगभग 10 मील उत्तर पश्चिम की ओर स्थित है, ठीक, मतलब स्थित है, सॉरी स्थित है, ठीक है। और जम्मू में जो आरंभिक चित्र बने हैं वो कौन सी शैली के हैं, तो ये आपके बसोहली शैली के हैं, ठीक है। और जम्मू के राजा हैं बलवंत सिंह, इनके दरबार में रहकर जो चित्र बनाए हैं वो किसने बनाए हैं, तो ये नैनसुख ने बनाए हैं, ठीक है। और विरहिणी मृग के साथ राधा कृष्ण और स्त्री भजन, ये सब जो है ना, ये सब मतलब स्त्री भजन सुनाते हुए ये सब जो चित्र हैं ये कहाँ से मिले हैं हमें, ये सब आपके जम्मू से मिले हैं, ठीक है, इम्पॉर्टेंट है। और पूछा जाएगा किसने अपनी पुस्तक the art of India and Pakistan में नैनसुख के द्वारा बनाए गए दो चित्र, जिसमें एक चित्र में राजा बलवंत देव शिकार के लिए जाते हुए और दूसरे चित्र में मियाँ मुकुंद देव का अंकन है, तो क्या है ये? बेसिल ग्रे, ठीक है, याद रखना है बेसिल ग्रे ने, ठीक है। पूछा जाता है किसने अपनी पुस्तक the art of India and Pakistan में नैनसुख के द्वारा बनाए गए दो चित्र हैं, जिसमें एक चित्र में राजा बलवंत देव शिकार के लिए जाते हुए और दूसरे में मियाँ मुकुंद देव का अंकन हुआ है, तो किसने? ये बेसिल ग्रे ने किया है, ठीक है। और जम्मू चित्रकला का स्वर्ण युग किसके टाइम मतलब माना जाता है, तो ये राजा बलवंत सिंह, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, बस थोड़ा सा बचा है, चैप्टर कंप्लीट हो जाएगा, ठीक है। और जम्मू शैली का जो प्रमुख चित्रकार है वो कौन है, तो ये नैनसुख है।
और जम्मू शैली में मानवाकृतियाँ, रंग रेखा और वेशभूषा प्रायः किसके समान है? तो ये सब आपके बसोहली शैली के। और कौन सी शैली पर सिखों का प्रभाव अधिक देखने को मिला है? जम्मू शैली में। और जम्मू से प्राप्त आरंभिक चित्र कौन सी शैली से हैं? बसोहली से हैं, बहुत बार बता चुके। अब देखिए कुछ जो आपके पहाड़ी कला मतलब पहाड़ी चित्रकला के केंद्र हैं ना, उनसे जो क्वेश्चन पूछ लिया जाता है कभी-कभी, इनको देख लीजिए, इंपॉर्टेंट है, ठीक है। पूछा जाएगा सोलहवीं शताब्दी में लामा तारानाथ ने कश्मीर के किस चित्रकार का उल्लेख किया है? कौन सी शताब्दी में? सोलहवीं शताब्दी में। किसने? लामा तारानाथ ने कश्मीर के किस चित्रकार का उल्लेख किया है? तो ये हंसराज का किया है, ठीक है। ऐसे ही कश्मीर शैली के जन्म और विकास में योगदान किस कलाकार ने दिया है? तो यही है आपके हंसराज, ठीक है। और पूंछ कलम के मतलब पूंछ कलम के आरंभिक चित्र कहाँ मिलते हैं? लाहौर में जो स्थित सेंट्रल म्यूजियम है वहाँ मिलते हैं। और पुंछ के जो मतलब चित्रकला है वो किस पहाड़ी से प्रभावित है? तो ये आपकी गुलेर शैली से प्रभावित है। और कहाँ की पश्मीना शालें विश्व प्रसिद्ध हैं? तो ये आपकी कश्मीर की हैं, ठीक है। अब देखिए यहाँ तक तो आपको बहुत अच्छे से समझ में आ गया होगा। अब जो आपके मेन फैक्ट है ना, जहाँ से वन लाइनर फॉर्म में इतने अच्छे से क्वेश्चन पूछा जाता है और आप लोग घूम जाते हैं। चलिए एक बार फटाफट से देख लेते हैं। देखिए पूछा जाता है पुस्तकों के बारे में, जो यहाँ की पुस्तकें हैं ना बहुत कंफ्यूज करती हैं, तो हम फटाफट से बोल देते हैं, आप लोग सुन लीजिए। पूछा जाएगा ओसी गांगुली ने एक पुस्तक लिखी है master pieces of Rajput painting. पूछा जाएगा मतलब master pieces of Rajput painting ये किसकी है? तो ओसी गांगुली की है, ठीक है। दूसरी पुस्तक है स्टडीज़ इन इंडियन पेंटिंग। क्या है? स्टडीज़ इन इंडियन पेंटिंग ये किसकी है? ये आपके एन सी मेहता की है। और हिमालयन art किसकी है? ये आपके जेसी फ्रेंच की है, ठीक है। और Indian paintings in the Punjab hills या फिर कह दे कांगड़ा पेंटिंग ये किसकी है? ये आपके डब्ल्यू जी आर्चर की है, ठीक है। और Kangra valley painting, Kangra painting of Geet Govind या फिर दे दे कृष्ण लीजेंड इन पहाड़ी पेंटिंग, बसोहली पेंटिंग, ये सब जो आपको पुस्तकें मिलेंगी ये सब किसकी हैं? ये सब आपके एम एस रंधावा की हैं, ठीक है। और पहाड़ी मिनिएचर पेंटिंग बहुत इंपॉर्टेंट है, ये सारी बुक, बुक्स जो है ना बहुत इंपॉर्टेंट है, इनको याद कर लीजिएगा। हमने क्या बोला? पहाड़ी मिनिएचर पेंटिंग किसने लिखी है पुस्तक? ये आपकी कार्ल खंडाला वाला की है। और Pahari paintings and Sikh portraits in Lahore museum ये किसकी है? ये F N sorry F S Ijazuddin की है, ये याद रखना है। तो यहाँ हमने सात आठ मतलब विद्वानों को देख लिया जिनकी पुस्त मतलब जिनकी जो पुस्तकें थी वो हमने आपको बता दी, ठीक है। अब आगे चलते हैं। अब आगे जो आपके पूछे जाते हैं art मतलब कि जो हम्म, पूछा क्या जाएगा। चलिए ठीक है, बस इतना ही रहने देते हैं, क्योंकि जो मतलब आपके मतलब की चीज़ें थी, आपके लिए जो मतलब इम्पोर्टेंट था वो हमने आपको बता दिया, ठीक है। इस तरह से आपका जो ये पहाड़ी कला है ये आपकी कंप्लीट हो जाती है। क्वेश्चंस भी हम आपके करवा देंगे, परेशान नहीं होना है, सारे चैप्टर वाइज हम क्वेश्चंस भी करवा देंगे, तो आप लोग पढ़ लीजिएगा, ठीक है। अब जो हम आगे पढ़ेंगे ना नेक्स्ट चैप्टर, अब जो इसके बाद जो आपकी नेक्स्ट क्लास आएगी न, तो उसमें हम आपका तंजौर, तंजौर, उड़ीसा, कालीघाट, कंपनी शैली और राजा रवि वर्मा, ये सब चीज़ें हम आपको एक साथ पढ़ा देंगे नेक्स्ट क्लास में, ठीक है। चलिए, उम्मीद है अच्छे से समझ में आया है। अब क्लास ऑफ करते हैं। और हाँ, कमेंट बॉक्स में बताना ज़रूर है कि जो हम मेहनत कर रहे हैं क्या उसको सफलता मिलेगी या फिर आप लोग उसको सफल बनाएंगे। आपको कमेंट में ज़रूर बताना है। देखिए हम मेहनत कर रहे हैं, खून पसीना बहा रहे हैं। देखिए गले में बहुत प्रॉब्लम होती है कंटिन्यू बोलना, और फिर ऐसी हालत में बोलना जिसमें हम बोल नहीं सकते, फिर भी हम कंटिन्यू बोल रहे हैं, बिल्कुल से आग लगाए हुए हैं अंदर, क्योंकि आप लोगों को इस आग में चल कर ही सिलेक्शन पाना है। इसीलिए एग्ज़ाम के टाइम पे ये जो सीरीज चलाई हुई है हमने, उम्मीद बहुत अच्छे से समझ में आ रही है आपको। तो कमेंट बॉक्स में हमारी मेहनत के लिए एक कमेंट ज़रूर करना कि मैम हमें समझ में आ रहा है और आपकी जो मेहनत है वो सफल ज़रूर होगी, ठीक है। तो इसी के साथ क्लास ऑफ करते हैं, चलिए ऑफ कर।